Qualcomm Snapdragon 778G जैसा powerful chipset, up to 13 5G bands, 144Hz तक की higher refresh rate और साथ ही gaming के लिए आपको यहाँ पर मिल जाता है liquid cooling system तो दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ऐसे ही top 4 best gaming phones under 20,000 और दोस्तो gaming का जो crazy वो काफी तेजी से बढ़ रहा है तो ऐसे में smartphone company भी लगातार gaming smartphone launch करती जा रही है और इन में से आप सभी को कौन से smartphone के साथ में जाना चाहिए उसके लिए हमने यहाँ पर सभी smartphone के pros और cons को भी hide कर दिया है जिससे आप यहाँ पर एक perfect decision भी ले सकेंगे दोस्तो वीडियो काफी informative और काफी helpful होने वाली है वीडियो के end तक बने रहीएगा वीडियो पसंद आए तो like और share करने के साथ चैनल को subscribe और घंटी बटन को दबाना बिलकुल मत भूलिएगा तो चलिए शुरू करते हैं मेरा नाम है राम और gadget news दिपे आप सभी का स्वागत है दोस्तो performance के साथ साथ अच्छे features भी होने चाहिए इसके लिए हमने सभी smartphone को rank किया हुआ है feature wise यही बात के लिए नमबर 4 की और दोस्तो नमबर 4 पर आपको यहाँ पर एक true 5G या फिर आप यहाँ पर इसे true gaming smartphone भी कह सकते हैं यह phone है Infinix का 05G शुरू करते हैं phone की build quality से तो यह phone आपको plastic build पर दिया गया है लेकिन दोस्तो build quality काफी अच्छी है और रही बाट design की तो वो भी आपको यहाँ पर काफी अच्छा मिल जाता है दोनों में आपको यहाँ पर कोई भी शिकायत नहीं आती है और अगर हम phone के कुछ other features की बात करें तो यहाँ पर आपको side mounted fingerprint sensor 3.5 mm का jack dual stereo speakers और साथ ही में triple card का option मिल जाएगा तो आप यहाँ पर एक साथ में 2 5G SIM और एक memory card लगा सकते हैं जो की काफी अच्छी बात है लेकिन यार यहाँ पर phone का एक बहुत ही बड़ा draw आए कि यह phone आता है Android 11 best XOS 10 पर हलाकि पहले से तो काफी अच्छा हो चुका है लेकिन अभी भी काफी सारे works और bloatware app मिलते हैं जिससे आपकी software performance यहाँ पर ठीक ठाक होती है तो software के मामले में यह smartphone आपको थोड़ा सा downgrade मिलता है चलिए फिर आगे बढ़ते हैं और अब बात कर लेते हैं phone के main features के बारे में तो यह phone आता है 6.78 inches की Full HD Plus वाली IPS LCD display के साथ में जहाँ पर आपको up to 500 nits तक की brightness मिल जाती है जो की अच्छा है और साथ ही में NEG Dynorex का prediction भी आपको दिया गया है gaming की बात कर ले तो 120 Hz तक की refresh rate और 240 Hz तक की touch sampling rate का support भी आपको मिल जाता है और और फोन की जो display quality दोस्तों वो आपको यहाँ पर काफी अच्छी मिलती है चलिए बात कर लेते हैं phone के camera's के बारे में साथ ही में आपको यहाँ पर 2 Megapixel का एक depth sensor मिल जाएगा सामने की बात कर लेते हैं तो सामने आपको यहाँ पर 16 Megapixel का selfie snapper मिल जाएगा तो camera setup phone का यहाँ पर इस budget के इसाप से तो बहुत अच्छा दिया गया है लेकिन camera output आपको यहाँ पर decent type के मिलते हैं रही बात video recording option की तो आप यहाँ पर back camera से ultra HD की video recording कर सकते हैं up to 30 fps और front camera से आपको यहाँ पर full HD की video recording का option मिल जाएगा 30 fps तो अगर आप यहाँ पर camera अच्छा चाहते थे तो आप smartphone को यहाँ पर skip कर सकते हैं अब बात कर लेते हैं phone की performance की तो phone के अंदर लगा हुआ है यहाँ पर आपको यहाँ पर आपको यहाँ पर चार लाग पचत्तर हजार के आसपास के score मिलते हैं जो की काफी अच्छे score हैं तो gaming भी आप यहाँ पर high level की कर सकते हैं editing और rendering भी आपको यहाँ पर कर सकेंगे साथ ही में यहाँ पर आपको पढ़ने और लिखने की शक्ती भी तेज मिलती है याने दोस्तों यहाँ पर आपको UFS 3.1 की storage मिल जाती है और phone के अंदर आपको LPDDR5 की RAM दी गई जो की flagship level की है तो performance wise phone में आपको यहाँ पर कोई भी शिकायत नहीं आती अगर phone के power house की बात करें तो phone के अंदर आपको मिलती है 5000 mh की battery जहाँ पर आपको 33 watt की charging का support और charging के लिए Type-C वाली port मिल जाती है तो phone का battery module भी आपको यहाँ पर काफी अच्छा दिया गया है तो चलिए अब बात करें phone के कुछ pros के बारे में तो design, performance और साथ में gaming performance phone के अंदर आपको काफी अच्छे मिल जाएगी कुछ cons की बात के लिए तो आपको यहाँ पर software और camera उतने जाधा अच्छे देखने को नहीं मिलते हैं तो दोस्तो अगर आपको इस smartphone के pros पसंद है तो आप इस smartphone के साथ में जा सकते हैं 8GB RAM प्लस 5GB की virtual RAM और 108GB की inbuilt storage के साथ में इस smartphone को आप अभी purchase कर सकते हैं 17,999 पर पे की price पर आप दोस्तो सभी के जो best buy links है वो हमने नीचे discussion box में भी दे रखें तो आप चाहें तो वहाँ से भी जा करके checkout कर सकते हैं और दोस्तो अगला जो smartphone है वो आपकी सभी requirements को यहाँ पर फूरा कर देगा अच्छे क्यामराज, अच्छी performance, साथी में अच्छी software performance दोस्तो यह phone है यहाँ पर Realme 9 Pro तो शुरू करते हैं यहाँ पर phone की build quality से तो यह phone भी आपको यहाँ पर plastic build पर मिलता है लेकिन back side आपको यहाँ पर glossy देखने को मिलेगा जो कि दोस्तो काफी premium लगता है और रही बाट design की तो वो भी आपको यहाँ पर काफी अच्छा मिल जाता है जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं चलिए कुछ other features की बात कर लेते हैं तो यहाँ पर आपको side mounted fingerprint sensor 3.5 mm का jack single bottom firing speakers जिससे आपको यहाँ पर audio decent type की मिल जाती है साथी में यह phone आता है यहाँ पर hybrid card option के साथ में तो आइधर आप यहाँ पर एक साथ में दो 5G sim या फिर एक 5G sim और एक memory card लगा सकते हैं लेकिन user interface की बात करें तो दोस्तों यह आता है latest android 12 के साथ में जहाँ पर आपको मिलता है realme 3.0 जो कि आपको software performance काफी अच्छी देता है वहाँ पर आपको कोई शिकायत नहीं आती तो चलिए भाई आगे बढ़ते हैं और अब बात कर लेते हैं phone के main features के बारे में तो यह phone आता है 6.6 inches की full HD plus वाली IPS LCD display के साथ में अलाकि यहाँ पर कौन से टाइप का protection दिये गया यह तो confirm नहीं है लेकिन दोस्तों यहाँ पर आपको up to 500 nits सकी brightness मिल जाती है तो देखा जाए तो यहाँ पर भी आपको कोई खास शिकायत नहीं आएगी phone को outdoor इस्तमाल करने में साथ ही में 120 Hz की refresh rate और 240 Hz की touch sampling rate आपको मिल जाती है तो यहाँ पर भी आपको जो display देखने को मिल रहे हैं वो काफी अच्छी है डिस्पले में आपको यहाँ पर भी कोई शिकायत नहीं आती चलिए बात कर लेते हैं अब यहाँ पर phone के cameras के बारे में तो phone के back side में लगे हुए हैं तीन camera जहाँ पर main camera आपको मिलता है 64 megapixel का 8 megapixel का ultra wide lens दिया गया है 2 megapixel का आपको macro sensor मिलता है सामने की बात करें तो सामने आपको मिलता है 16 megapixel का selfie snapper camera setup phone का यहाँ पर decent है लेकिन आपको output काफी अच्छे मिलते हैं तो वहाँ पर आपको शिकायत नहीं आएगी video recording option की बात कर ले तो आप यहाँ पर maximum full HD की video recording कर सकेंगे front और back दोनों ही camera से 30 fps तक तो अगर आप अच्छे camera वाले smartphone लेना चाहते थे तो आप एक बार इस smartphone को देख सकते हैं चलिए अब बात के लेते हैं phone की performance के बारे में तो दोस्तो phone के अंदर लगा हुआ है Qualcomm Snapdragon 695 का 5G chipset और दोस्तो इस budget में यही एक chipset है जो कि आपको अच्छी performance भी देता है और stability भी काफी अच्छी देता है 6 nanometer fabrication पर बना हुआ chipset है जिससे आपको यहाँ पर hitting की problem काफी कम आती है और battery efficiency फोन की आपको काफी अच्छी मिल जाती है day to day uses में phone काफी अच्छा perform करता है gaming के लिए लगबग आपको यहाँ पर 4-474 लाग के आसपस के onthitude score मिलते हैं तो आप यहाँ पर अच्छी लेवल की gaming भी कर सकते हैं साथ में video editing या फिर rendering भी आप यहाँ पर कर सकेंगे उसमें भी कोई दिक्कत नहीं आती साथ ही में आपको यहाँ पर phone की पढ़ने और लिखने की शक्ती भी fast मिल जाती है फोन के अंदर UFS 2.2 का storage लगा हुआ है तो overall जो phone की performance है वो आपको काफी अच्छे मिलती है लेकिन अगर phone के power house की बात करें तो दोस्तो phone के back side में आपको मिलती है 5000 mh की battery और यह battery आपको यहाँ पर एक से सवा दिन का backup काफी आराम से देती है साथी में यह phone भी 33W की charging को support करता है 33W का charger आपको box के अंदर मिलता है charging के लिए type C वाली port मिल जाती है तो phone का battery module आपको यहाँ पर काफी अच्छा दिया गया है चलिए अब बात कर लेते हैं phone के pros के बारे में तो phone के अधर आपको looks, performance, camera, battery backup और software experience यह सबी काफी अच्छे मिल जाते है cons की बात कर लें तो यहाँ पर आपको ultra HD की video recording का option नहीं मिलेगा hybrid card option मिलता है और आप दोस्तों यहाँ पर आपको gyro EIS भी नहीं दिया गया है तो दोस्तों यह थे smartphone के कुछ cons अगर आप यहाँ पर अच्छे camera के साथ में 5G smartphone लेना चाहते हैं तो definitely आप इस phone के साथ में जा सकते हैं 6GB RAM 128GB inbuilt memory के लिए आपको देने होंगे 179999 रुपे तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं और अब बात करते हैं इस list के one of the best phone के बारे में जो कि आपको all-rounder performance निकाल कर दिता है दोस्तों यह phone है यहाँ पर Proco का X4 Pro 5G बात कर लेते हैं phone की design और build quality के दोस्तों तो यह phone आपको इस budget के अंदर premium build के साथ में मिलता है यहाँ दोस्तों fully glass build पर बना हुआ phone है तो यह बहुत अच्छी बात है साथी में हलका फुलका waterproof भी है तो यहाँ पर भी आपको कोई शिकायत नहीं आती रही बात design की दोस्तों तो design भी काफी अच्छा दिया गया है आप यहाँ पर देख सकते हैं design आपको काफी अच्छा मिल जाता है other features की बात कर लेते हैं तो यहाँ पर आपको side mounted fingerprint sensor मिल जाता है 3.5 mm का jack दिया गया है dual stereo speakers आपको मिल जाते हैं तो यह अच्छी बात है यह फोन आता है hybrid card slot के साथ में तो आइदर आप यहाँ पर एक साथ में 2 5G SIM या फिर एक 5G SIM और एक memory card लगा सकते हैं user interface की बात कर ले तो यह फोन आता है Android 11 बेस MIUI 13 पर हाला कि दोस्तों Android 11 लेकिन आपको यहाँ पर bloatware app वगरा काफी कम मिलते हैं काफी neat and clean software experience आपको मिल जाता है तो फोन की जो software performance इस तो वह आपको यहाँ पर अच्छी मिलती है उसमें आपको यहाँ पर कोई शिकायत नहीं आती तो दोस्तों यह फोन के basic features अब बात के लेते हैं फोन के main features के बारे में तो इस फोन के अंदर आपको मिल जाती है 6.67 इंचेस की full HD plus वाली super amoled panel साथी में corning gorilla glass 5 का prediction आपको मिल जाता है और 1200 needs की आपको यहाँ पर brightness दी गई है जो कि दोस्तों usually हमें आप पर 20,000 रुपे के उपर वाली smartphone के अंदर मिलती है देखा जा तो display की quality फोन के अंदर काफी अच्छी मिल जाती है साथी में gaming के लिए 120Hz तक की refresh rate और 360Hz की touch sampling rate का support दिया गया है तो display दोस्तों इस फोन के अंदर आपको यहाँ पर top notch मिलती है camera's की बात कर लेते तो phone के back side में आपको मिल जाते हैं 3 camera जहाँ पर main camera लगा हुआ है 64 megapixel का 8 megapixel का ultra wide और 2 megapixel का depth sensor दिया गया है सामने की बात कर लें तो सामने आपको मिल जाता है 16 megapixel का selfie snapper तो camera setup phone का यहाँ पर अच्छा दिया गया है और आपको यहाँ पर main camera से daylight में images भी काफी अच्छी मिल जाती है हाला कि थोड़ी सी oversaturated होती है लेकिन दोस्तो night में भी आपको यहाँ पर photos काफी अच्छी मिलती है तो यह अच्छी बात है वीडियो रिकॉर्डिंग की बात के लिए तो maximum आप यहाँ पर full HD की वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकेंगे front और back camera से 30 fps तक अगर आपको यहाँ पर वीडियो रिकॉर्डिंग के option अच्छे चाहिए थे तो दोस्तों मेरे इसाब से आपको इस smartphone को skip कर देना चाहिए फोन को शक्ति प्रदान करने के लिए फोन के अंदर लगा हुआ है Qualcomm Snapdragon 695 का 5G chipset यह chipset बना हुआ है 6 nm fabrication पर तो heating की शिकायत आपको काफी कम मिलती है साथी में liquid cooling system भी आपको मिल जाता है तो यह अच्छी बात है और हाँ दोस्तों फोन का battery backup भी आपको यहाँ पर काफी अच्छा मिलता है performance की बात कर ले तो day to dayosis में आपको यहाँ पर कोई शिकायत नहीं आती है और हाँ दोस्तों on to to score की बात कर ले तो लगबग आपको यहाँ पर 4 लग के आसपास के on to to score मिल जाते हैं जो कि आपको gaming भी काफी अच्छी करा देते हैं और दोस्तों फोन की जो performance यह आपको यहाँ पर अच्छी मिलती है साथी में यह फोन यहाँ पर 67 वाट की चार्जिंग को सपोर्ट करता है 67 वाट का चार्जर आपको बॉक्स के अंदर मिल जाता है चार्जिंग के लए टाइप-C वाली पोर्ट मिल जाती है तो बैटरी मॉडिल दोस्तों फोन का यहाँ पर धमाकेदार है अब बात कर लेते हैं फोन के प्रोज के बारे में तो फोन के अंदर आपको डिजाइन, पर्फॉर्मेंस, क्यामरा और दोस्तों बैटरी लाइप के साथ साथ डिस्प्ले भी काफी अच्छी मिलती है लेकिन अगर कॉंस की बात करें तो यह स्मार्टफून अभी भी Android 11 पर लॉंच किया गया है जो कि दोस्तों स्मार्टफून का एक डिस एडवांटर है और साथी में दोस्तों फोन की जो वीडियो रिकॉर्डिंग आप्शन है वो भी आपको यहाँ पर Maximum Full HD की ही मिलती है तो देखा जाए तो यह था स्मार्टफून के कुछ डिसडवांटेज लेकिन अगर आपको इस स्मार्टफून के प्रोस पसंद है तो आप इस स्मार्टफून के साथ में जा सकते हैं 6GB RAM और 64GB inbuilt memory के लिए आपको देने होंगे 18,999 पर तो अगर आप यहाँ पर एक well balanced स्मार्टफून लेना चाहते थे तो आप इस स्मार्टफून के साथ में जा सकते हैं तो देखा गया तो फीचर्स काफी अच्छे हैं जैसा कि दोस्तो मैंने आपको बताया फोन का डिजाइन आपको यहाँ पर काफी अच्छा दिया गया है वो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यह स्मार्टफून आपको कैसा देखने को मिलता है रही बात बिल्ड क्वाल्टी की तो आज कल के सभी स्मार्टफून's TUV-Rinline certified होते हैं तो बिल्ड क्वाल्टी से आपको यहाँ पर शिकायत नहीं आने बाली है हाला कि दोस्तों प्लास्टिक बिल्ड पर ही बनाओगा स्मार्टफून लेकिन फोन की बिल्ड क्वाल्टी से आपको यहाँ पर कोई भी दिक्कत नहीं आएगी रही बात फोन के अधर फीचर्स की तो यहाँ पर आपको side mounted fingerprint sensor दिया गया है 3.5 mm का jack देखने को मिल जाता है triple card के option आपको यहाँ पर फोन के अंदर दिये गया है तो यह काफी अच्छी बात है आप यहाँ पर एक साथ में दो 5G SIM और एक memory card लगा सकते है इस smartphone का यह एक बड़ा advantage है लेकिन दोस्तो फोन के अंदर हमें आपर single bottom firing speaker दिया गया है जबकि दोस्तो इस price पर लगबग सभी smartphone के अंदर हमें stereo speakers अब देखने को मिल रहे है तो ऐसे में दोस्तो इस smartphone का यह एक disadvantage है और हाँ दोस्तो अगर हम बात करें यहाँ पर एक और disadvantage की तो यह smartphone launch किया गया है Android 11 पर जबकि दोस्तो Realme 9 Pro और 9 Pro Plus इस smartphone को launch किया गया था अंस्ट्रॉल कर सकते हैं तो यह अच्छी बात है तो फोन का जो ओर और सॉफ्ट्व एक्सपीरियंस है दोस्तो वह आपको यहाँ पर अच्छा मिल जाता है अब जानते हैं फोन के main features के बारे में तो यह phone आता है 6.6 inches की Full HD Plus वाली IPS LCD पैनल के साथ में अबर आपको Panda Glass का support दिया गया है तो यह अच्छी बात है कि यार इस बार Realme ने confirm तो कर दिया कि हमें यहाँ पर कौन से टाइप का protection मिलता है जो कि लगपक आपको यहाँ पर Corny Gorilla Glass 3 की तरह मिल जाता है तो और और आपको यहाँ पर protection में शिकायत नहीं आने वाली है और हाँ दोस्तो इस phone के अंदर आपको maximum 600 needs की brightness का support दिया गया है तो outdoor में भी आप यहाँ पर इस phone को easily समाल कर सकते हैं रही बात gaming की दोस्तो तो इस budget के अंदर आपको किसी भी smartphone के अंदर 144 Hz की refresh rate वाली display नहीं मिलती है जो की smartphone के अंदर दी गई है तो यह smartphone का एक और advantage है हाला कि दोस्तो touch sampling rate आपको यहाँ पर 240 Hz की ही मिलती है तो देखा जाए तो और जो display दी गई दोस्तो यह आपको अच्छी मिल जाती है चलिए आगे बढ़ते हैं और बात कर लेते हैं phone के camera's के बारे में दोस्तो इस phone के back side में लगे हुए हैं 3 camera जहाँ पर main camera आपको मिल जाता 48 MP का 2 MP का macro और 2 MP का depth sensor दिया गया है और सामने की तरफ हमेशा की तरह आपको यहाँ पर 16 MP का selfie snapper दिया गया है camera setup दोस्तो यहाँ पर average है और यहाँ पर camera output भी आपको average ही मिलती है जैसा कि दोस्तो मैंने आपको बताया कि हम यहाँ पर काफी research और analyze करके आप सभी के लिए smartphone लेकर के आते हैं हमने काफी सारे reviews देखे हैं और वहाँ पर हम यहीं पता चला है कि phone का camera यहाँ पर average perform करता है किन अगर आप यहाँ पर video recording करने के शौकीन है तो आपके लिए यहाँ पर एक काफी अची good news है क्योंकि दोस्तो फोन के अंदर आपको यहाँ पर 4K तक की video recording का option दिया गया है 30 अपेस तक back camera से और सामने की तरफ दोस्तो आप यहाँ पर full HD की video recording कर सकेंगे 30 अपेस तक तो आपको यहाँ पर battery efficiency काफी अच्छी मिल जाती है heating बगएर के जो दिक्कते हैं वो भी आपको यहाँ पर काफी कम मिलती तो यह भी काफी अच्छी बात है और दोस्तो day to dask और multi dasking के लिए आपको यहाँ पर performance दोस्तो कमाल की मिलती है तो उसमें आपको यहाँ पर शिकायत नहीं आने वाली है गेमिंग के लिए दोस्तो यूजवली Qualcomm Snapdragon 778G पांच लाग के आसपास के स्कोर करता है अंदूतू पर लेकिन दोस्तो इस स्मार्टपोन के जो स्कोर है वो आपको यहाँ पर पांच लाग 40,000 के आसपास के मिल जाते हैं जो कि काफी अच्छी बात है तो performance दोस्तो काफी गेमिंग बगेर आप यहाँ पर आसानी से कर सकेंगे और हां दोस्तो यह चिपसेट आपको वीडियो एडिटिंग और रेंडरिंग भी काफी अच्छी करा देगा और दोस्तो परफॉमस वाइस आपको यहाँ पर फोन में कोई शिकायत नहीं आने वाली है और अच्छी बा सब्सक्राइस, आप को यहाँ पर अच्छा दिया गया है और ओर फोन की डिस्प्ले हैं दोनों ही आपको यहां पर अच्छे मिल जाते हैं लेकिन अगर कौन की बात करें तो वन पॉर्टीव 4Hz की refresh rate दी गई है जिससे आपको यहाँ पर बैटरी की खपत थोड़ी सी जादा देखने को मिलती है और हाँ दोस्तों का जो क्यामरा सेट अप है वो उतना अच्छा परफॉर्म नहीं करता है स्पेशल तोर पर रियर क्यामरा साइड लेकिन सेलफी क्यामरा आपको यहाँ पर आपको देने पड़ते हैं 20,000 रुपए लेकिन दोस्तों अगर अभी आप इस स्मार्टफून को पर्चेस करते हैं तो थोड़े मोडे बैंक आफर लगाने के बाद यह स्मार्टफून आपको मिल रहा है 18,000 रुपए की प्राइस पर तो दोस्तों अगर आप यहाँ पर एक अपना ख्याल रखें धन्यवाद